Hello everyone and welcome to Unacademy. मेरा नाम है शिवांगी गौतम और आज के इस क्लास में हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट Supreme Court के जजमेंट को डिस्कस करने वाले हैं। Supreme Court ने अभी रिसेंटली ही जो भी passive euthanasia है या जो निष्क्रिय इच्छा मृत्यु होती है उसमें बहुत सारे रूल्स को चेंज करा है, इस एक प्राइमरी ऑब्जेक्टिव के साथ कि हम इस प्रोसेस को कैसे लेस डिफिकल्ट बना सकते हैं फॉर द पेशेंट्स जो किसी ना किसी ऐसी लाइफ टेकिंग डिजीज से सफर कर रहे हैं, और हम इस प्रोसेस को कैसे इस पूरे के पूरे प्रक्रिया को लेस टाइम कंज्यूमिंग बना सकते हैं। तो कम कठिन और कम समय लेने वाला प्रोसेस हमको बहुत टाइम से जरूरी था, ever since the Aruna Shanbaug case judgment, और उस वजह से भी ये न्यूज में आया क्योंकि बहुत सारी जगहों पे passive euthanasia के बारे में, rather euthanasia as a concept के बारे में नहीं पता होता। अब ये क्यों इतना प्रेवलेंट है, from the exam point of view ये क्यों इंपॉर्टेंट है, आइए एक एक करके इसको हम डिस्कस करते हैं। सबसे पहला सवाल ये आता है कि Euthanasia क्या है और ये कहाँ से जन्म लेता है, from where does this term originate. अगर हम Euthanasia की बात करें तो Euthanasia एक ग्रीक वर्ड से डिराइव किया जाता है, जहां पे यू मतलब गुड एंड थानाटोस मतलब death. So literal meaning euthanasia का हो गया good death. But a lot of people might have the question, good death ये कैसा ऑक्सीमोरॉन है, हम कैसे डेथ को एक किसी अच्छे पार्ट के साथ कभी भी एसोसिएट कर सकते हैं, वो तो कितना सैड इवेंट होता है, राइट। लेकिन आइडिया क्या था Euthanasia के पीछे, दैट वाज कि किसी को जो एक स्लो पेनफुल अनडिग्निफाइड डेथ से बेटर, जहां पे पेशेंट्स बहुत सफर कर रहे हैं, अपना कोई भी काम खुद से नहीं कर पाते, they have to absolutely depend upon somebody, उस सबको हटाकर जहां पे कहते हैं ना किसी को कंडेम करने की बजाय कि भाई आप इतना ज्यादा पेन में हो, आप इतना कुछ झेल रहे हो, उससे बेटर रहेगा कि आप in one form और द अदर आपको एक रिलेटिवली गुड डेथ मिल जाए फ्रॉम द पेन, ताकि आपको आपके पेन से निवारण मिल जाए from whatever suffering that you are having. इसीलिए इसको मर्सी किलिंग भी बोला जाता है कि किसी को भी एक अनडिग्निफाइड ह्यूमन लाइफ और अनडिग्निफाइड ह्यूमन डेथ का हक नहीं है। लीगली और मेडिकली अगर हम बात करें Euthanasia को हम कैसे डिफाइन करेंगे, लीगली या मेडिकली ये एक एक्ट होता है जहां पे you are trying to terminate the और end the life of any individual per se, जहां पे वो कोई भी इनक्योरेबल डिजीज से सफर कर रहा होता है, और हम कोशिश करते हैं over a period of time कि हम इस पूरे के पूरे प्रोसेस को, इस पूरे की पूरी प्रक्रिया को, इस पूरी सिचुएशन को लेस पेनफुल कैसे बना सकते हैं for a patient, for a person जो ठीक ही नहीं हो सकता गिवन टाइम पे। आज के जमाने में मान लो जो भी हमारे पास best of the medical facilities available है, best of the medical treatment available है, उन सबको एक साथ इकट्ठा करते हुए, यूज करते हुए भी अगर हम किसी पेशेंट की जान नहीं बचा सकते, वो इनक्योरेबल डिजीजेस, डिजीज से हम उसको कैसे, उस लाइलाज बीमारी से कैसे, उस दर्दनाक स्थिति से उसको हटा सकते हैं। Euthanasia के अगर प्रकारों की बात करें, टाइप्स की बात करें, so there are two types of euthanasia. एक होता है एक्टिव या सक्रिय इच्छा मृत्यु दूसरा होता है passive euthanasia या निष्क्रिय इच्छा मृत्यु। अगर एक्टिव euthanasia की बात करें, इसका ये मतलब हो गया कि you are killing a patient by active means, जहां पे आप कोई ना कोई लीथल डोज ऑफ ड्रग को इंजेक्ट कर रहे हो उसके बॉडी में। Passive euthanasia होता है कि जहां पे कोई भी जो पेशेंट है आर्टिफिशियल लाइफ पे है, वेंटिलेटर ट्यूब्स पे है, फीडिंग ट्यूब्स पे uh, चल रहा है उसका जीवन, और आपने उसको हटा दिया, तो आपने विथहोल्ड कर लिया है आर्टिफिशियल लाइफ को, वेंटिलेटर को या फीडिंग ट्यूब को। हिंदुस्तान की अगर हम बात करें, हमारे यहाँ एक्टिव euthanasia अभी भी नहीं है, we have passive euthanasia in India. तो सबसे बड़ा सवाल हमारे लिए आता है, लीगल स्टेटस क्या है euthanasia का हिंदुस्तान में और क्यों और किस तरीके से ये सक्रिय है। आईपीसी के तहत suicide under section 309 and even abetment to suicide, मतलब आत्महत्या के लिए उकसाना भी एक क्राइम है एज पर सेक्शन 306, और दोनों को ही क्रिमिनल ऑफेंसेस के तहत ट्राई किया जाएगा। अगर कोई भी इंसान, कोई भी व्यक्ति अटेम्प्ट करने की कोशिश कर रहा है सुसाइड को, उसको एक साल तक की सजा, और अगर किसी ने अबेटमेंट की कोशिश करी है, मतलब किसी को उकसाया है कि आप आत्महत्या कीजिए, तो 10 साल तक की सजा होती है। और सेक्शन 309 को रिस्ट्रिक्ट किया जाता है by the mental health care act of 2017। अब इसी के साथ साथ हमारा एक प्रोमिनेंट पार्ट आता है जहां पे रेगुलेशन 6.7 है जो कि इंडियन मेडिकल काउंसिल का है, और the professional regulation of 2002, ये एक सिंपल सी चीज पे फोकस करता है जहां पे the very practice of euthanasia is prohibited in India. लेकिन मार्च 2018 में एक बहुत प्रोमिनेंट जजमेंट आया था, the common cause judgment after the entire Aruna Shanbaug case, और Supreme Court ने बोला कि हम भारत में passive euthanasia की परमिशन देते हैं, एक्टिव euthanasia की परमिशन आज भी नहीं है। In the simplest of terms, passive euthanasia मतलब अगर कोई भी व्यक्ति किसी ऐसे इनक्योरेबल डिजीज से सफर कर रहा है, इतने पेन में है कि वो सिर्फ वेंटिलेटर सपोर्ट पे है, फीडिंग ट्यूब्स के सपोर्ट पे है और वो ठीक नहीं हो सकता, आप उसका फीडिंग ट्यूब या वेंटिलेटर सपोर्ट विथहोल्ड कर सकते हो, लेकिन आप उसको कोई भी lethal dose of a medicine नहीं दे सकते उसकी जान लेने के लिए। तो यहाँ पे 2018 के बाद कोर्ट ने डिक्लेयर करा right to die with dignity also is a fundamental right. हम हमेशा बोलते हैं एज पर आर्टिकल 21 एक dignified life, right to right to life and personal liberty की हम बात करते हैं, तो right to life and right to dignified life at that part हमारा uh, मौलिक अधिकार है, हमारा फंडामेंटल राइट है। लेकिन एक uh, कहते हैं ना, सम्मान के साथ जो मौत होती है, सम्मान के साथ जो मृत्यु होती है, a dignified death is also a fundamental right and as a result of that Supreme Court ने बोला किसी को भी इतनी पेनफुल और अनडिग्निफाइड लाइफ नहीं uh, मिलनी चाहिए। इसी की वजह से जो क्या क्या चेंजेस आए हैं एक बार वो देखते हैं। तो पहले क्या होता था, पहले जुडिशियल मैजिस्ट्रेट्स, डीएम, इनकी तरफ से अटेस्टेशंस आने जरूरी होते थे और काउंटर साइंस होने चाहिए होते थे किसी ना किसी living will में। अब क्या कर दिया गया है, अटेस्टेशन आएगा एक किसी भी गजेटेड ऑफिसर या नोटरी से और एक सफिशिएंट living will उसको माना जाएगा।
Access to the living will क्या होगा? Living will को डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के पास रखा जाता था, अब इसको, अ, जो भी इंडियन हॉस्पिटल्स हैं ये हेल्थ रिकॉर्ड्स में जाया जाएगा। प्राइमरी बोर्ड की अगर हम पहले बात करें, पहले चार एक्सपर्ट्स की जरूरत पड़ती थी जो जनरल मेडिसिन से रिलेटेड होते थे, along with that cardiology, neurology, nephrology, psychiatry, oncology, जिनके पास कम से कम बीस वर्ष का एक्सपीरियंस हो। अब क्या चेंज कर दिया है, तीन डॉक्टर्स चाहिए जिसमें से ट्रीटिंग फिजिशियन और दो कोई भी डॉक्टर्स जिनके पास पांच साल का रेलेवेंट एक्सपीरियंस है, वो इस प्राइमरी बोर्ड का पार्ट होंगे, जो ये बता सकते हैं क्या whether this particular person should be given passive euthanasia और नॉट। टाइम टेकन दो हज़ार अठारह का जो जजमेंट था उसमें कहीं पे भी दूर दूर तक टाइम का स्पेसिफिकेशन नहीं था, कोई मेंशन नहीं था आप कब तक विड्रॉ कर सकते हो इस ट्रीटमेंट को। प्राइमरी और सेकेंडरी बोर्ड अब डिसाइड करेगा within forty eight hours on the withdrawal of the treatment. Secondary board की बात करें, पहले डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर खुद से एक सेकेंड बोर्ड बनाते थे मेडिकल एक्सपर्ट्स का फॉर अ सेकेंड ओपिनियन, लेकिन अब जो चेंजेस आए हैं Supreme Court इस गाइडलाइन में जो चेंजेस लेकर आया है, अब से हॉस्पिटल को इमीडिएटली कॉन्स्टिट्यूट करना पड़ेगा secondary board the moment they have a primary board to look into it, the moment they have decided कि अब से हम विड्रॉ कर रहे हैं for the treatment to the patient. ये अपने आप में एक बहुत, अ, ब्रेकिंग न्यूज है, बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है from the point of view of the people, जहां पे मॉनेटरी फाइनेंशियल, अ, दिक्कतें आती हैं, इकोनॉमिक, अ, तंगी, अ, लोगों को देखनी पड़ती है, इतनी लाइलाज बीमारी है, and the pain of seeing your near ones die every single day वो तो अलग ही है। मेरी तरफ से आज के क्लास में इतना ही। Stay tuned for more at Unacademy. Thank you so much. Like this video, subscribe to Unacademy UPSC Unstoppable and share this video as much as you can. Thank you and have a good day everyone.